Hey guys welcome to Wealth Dekho dot com मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि स्मॉल केस के ऊपर आपको अपनी एसआईपी कैसे क्रिएट करनी है। कई लोग यहाँ पे कमेंट्स कर रहे थे मेरे वीडियो के ऊपर कि एसआईपी कैसे क्रिएट करते हैं, क्या कोई चार्ज लगता है, नहीं लगता, तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो गाइस सबसे पहले बताना चाहूँगा, स्मॉल केस के ऊपर आप कहीं पर भी एसआईपी क्रिएट करते हैं तो उसका कोई भी एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लेता है स्मॉल केस। आपको सिर्फ एक बार वन टाइम फीस देनी पड़ती है जो कि एक सौ अठारह रुपये होती है। इसके अलावा अगर आप प्रीमियम स्मॉल केस के अंदर एसआईपी करना चाहते हैं तो आपको एक lumpsum अमाउंट करना पड़ेगा और उसके बाद में आप अपनी एसआईपी शुरू कर सकते हैं। सो गाइस मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा, कभी भी आपको यहाँ पे जो स्मॉल कैप वाले स्मॉल कैप्स होते हैं उसके अंदर आपको एसआईपी नहीं करनी चाहिए। जैसे वीकेंड इन्वेस्टिंग हो गया, कैपिटल माई मोमेंटम हो गया, जहाँ पे स्टॉक अगर नीचे जाता है तो काफी हद तक आपको लॉस हो सकता है। तो हमेशा मैं रिकमेंड करूंगा आपको एसआईपी उनमें करनी चाहिए जिन स्मॉल केस के अंदर या तो ईटीएफ है या फिर लार्ज कैप वाले स्टॉक्स है। अब गाइस बात करते हैं कि जो स्मॉल केस है यहाँ पे एसआईपी आपको कैसे क्रिएट करनी है। तो जिस भी स्मॉल केस में क्रिएट करना चाहते हैं सिंपली स्टार्ट एसआईपी बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब आप ऊपर देख सकते हैं स्टार्ट डेट का बटन आता है, सेलेक्ट फ्रीक्वेंसी के अंदर चार टाइप आते हैं। पहला आता है वीकली। यहाँ पे अच्छी बात यह है कि हम लोग जनरली क्या होता है म्यूचुअल फंड के अंदर हम लोग मंथली वाली एसआईपी करते हैं, तो यहाँ पे गाइस आप वीकली भी कर सकते हैं, फोर नाइटली मतलब दो वीक में एक बार हो गया, फिर मंथली हो गया और क्वार्टरली बेसिस पे आप एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात स्मॉल केस की क्या है, जैसे नॉर्मली हमारा म्यूचुअल फंड के अंदर क्या होता है, अगर आपने एसीएच करा रखा है अपने बैंक अकाउंट के साथ में, तो जिस दिन एसआईपी की डेट होगी ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से अमाउंट जो है डेबिट होकर आपको यूनिट्स वगैरह मिल जाती है। लेकिन गाइस स्मॉल केस के अंदर ऐसा नहीं होता। स्मॉल केस सिंपली एक सॉफ्टवेयर है, जब भी आपकी ड्यू डेट होगी एसआईपी को उस दिन वो आपको रिमाइंडर भेजेगा, ईमेल पे रिमाइंडर भेजेगा, प्लस व्हाट्सएप पे रिमाइंडर भेजेगा आपको कि आज आपकी एसआईपी ड्यू डेट होने वाली है। प्लस आपको एक बटन भेजेगा कि जहां पे आप वन क्लिक के अंदर अपनी एसआईपी का मैनुअली पेमेंट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए गाइस यहाँ पे मैं मंथली वाली एसआईपी सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में आता है मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट। अब गाइस क्या होता है, फॉर एन एग्जाम्पल जिसमें स्मॉल केस के अंदर आप एसआईपी क्रिएट करना चाहते हैं वहां पे एक मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट दिया होता है। अगर बाई चांस मान लीजिए मैं पाँच सौ रुपये यहाँ पे एसआईपी क्रिएट करना चाहता हूँ तो मुझे नहीं करने दिया जाएगा, क्योंकि इसका जो मिनिमम क्राइटेरिया है इन्वेस्टमेंट अमाउंट का वो नाइन फिफ्टी टू रुपीज है, जिसके अंदर यहाँ पे आपको दो ईटीएफ मिलते हैं। तो गाइस मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज डाल देता हूँ, तो ये ऑटोमेटिकली जैसे मैं review ऑर्डर कर दूंगा तो पांच हजार रुपए को ये अपने आप जो दो स्टॉक्स दिए हुए हैं, दो ईटीएफ दिए हुए हैं, उसके अंदर ये डिवाइड कर देगा। तो guys simply start SIP button के ऊपर क्लिक करके ये देख सकते हैं आप, मेरी यहाँ पे एसआईपी कंफर्म हो चुकी है। मतलब यहाँ पे कोई भी अमाउंट वगैरह मेरा डेबिट नहीं होगा। जैसे ये छब्बीस तारीख से स्टार्ट होगी तो ऑटोमेटिकली मुझे ईमेल आएगा छब्बीस तारीख को कि मुझे इस एसआईपी का यहाँ पे मैनुअली यहाँ पे पेमेंट करना है। इवन गाइस सबसे अच्छी बात ये है स्मॉल केस की, अगर मान लीजिए आप एडिट करना चाहते हैं, कैंसिल करना चाहते हैं, सिंपली एडिट ऑटो एसआईपी के ऊपर क्लिक कीजिए और एंड एसआईपी और एंड एसआईपी के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो आपने जो एसआईपी बनाई होगी वो यहाँ पे खत्म हो जाएगी। सो गाइस ये बहुत ही ज्यादा ईजी है स्मॉल केस के ऊपर एसआईपी बनाना। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि जो लार्ज कैप वाले स्टॉक्स है या जो ईटीएफ वगैरह हैं, जैसे टॉप हंड्रेड स्टॉक्स हो गया, टॉप टू फिफ्टी हो गया या ग्लोबल अपॉर्चुनिटीज हो गया, उसके अंदर आप अपनी शुरुआत में एसआईपी एज ए बिगनर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए। Thank you guys, thank you very much.